हेलो दोस्तों, हमारा आज का वीडियो law students और जूनियर एडवोकेट्स के लिए बहुत ही यूजफुल होगा, क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लीगल ड्राफ्टिंग क्या है और लीगल ड्राफ्टिंग आप स्वयं से कैसे सीख सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही यूजफुल वीडियोज को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और लीगल ड्राफ्टिंग के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों, कोर्ट में आर्गूमेंट्स के साथ साथ अर्जी अर्थात एप्लीकेशंस भी देनी होती हैं। कोर्ट में दी जाने वाली सभी एप्लीकेशंस की ड्राफ्टिंग करनी होती है। तो आखिर लीगल ड्राफ्टिंग क्या है? तो दोस्तों, किसी एडवोकेट द्वारा अपने क्लाइंट के पक्ष एवं केस से जुड़े तथ्य को न्यायालय, पुलिस या किसी अन्य के समक्ष लिखित रूप में प्रस्तुत करने के लिए कानूनी भाषा में एक निर्धारित फॉर्मेट में लिख करके तैयार करना ही लीगल ड्राफ्टिंग कहलाता है। लीगल ड्राफ्टिंग को आप एग्जाम्पल के माध्यम से समझ सकते हैं। मान लीजिए कि आप एक एडवोकेट हैं, आपके पास कोई व्यक्ति आता है जिसका कोई संबंधी या मित्र किसी कारण से जेल में बंद है। वह आपसे उस व्यक्ति को छुड़ाने के लिए कहता है, तो आप अपने आप पास आए व्यक्ति से मामले की पूरी जानकारी लेते हैं। उसके बाद जेल में बंद व्यक्ति को छुड़ाने के लिए कानूनी भाषा में लिखकर न्यायालय में देने हेतु एक एप्लीकेशन तैयार करते हैं। इस एप्लीकेशन को लिखकर तैयार करना ही लीगल ड्राफ्टिंग कहलाता है। अर्थात इस एप्लीकेशन को तैयार करने की जो स्किल है वही आपकी लीगल ड्राफ्टिंग स्किल कहलाती है। तो दोस्तों, विदाउट लीगल ड्राफ्टिंग स्किल्स कोई भी एडवोकेट सक्सेस नहीं हो सकता है, क्योंकि लीगल ड्राफ्टिंग स्किल एडवोकेट का महत्वपूर्ण अधिकार और कोर्ट में प्रैक्टिस करने के लिए आवश्यक है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि न्यू लॉयर या एडवोकेट लीगल ड्राफ्टिंग स्वयं से कैसे सीखें, क्योंकि कोई भी सीनियर आपको लीगल ड्राफ्टिंग नहीं सिखाता है। तो दोस्तों, हम अपने अनुभव के आधार पर कह सकते हैं कि यदि आपने हमारे द्वारा बताए जाने वाले कुछ रूल्स को रेगुलर वे में फॉलो करेंगे तो आपको लीगल ड्राफ्टिंग सीखने से कोई नहीं रोक सकता है। तो सबसे पहला, आपके पास एक ऐसी लीगल डिक्शनरी होनी चाहिए जिसमें कि हिंदी, इंग्लिश और उर्दू तीनों भाषाओं में लीगल वर्ड्स होने चाहिए। लीगल डिक्शनरी की मदद से आपको डेली टेन लीगल वर्ड्स को तीनों भाषाओं में याद करना होगा। तीनों भाषाओं की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि ड्राफ्टिंग में लगभग तीनों भाषाओं में लीगल वर्ड्स की आवश्यकता पड़ती है। दूसरा, आपको एक लीगल फॉर्मेट सैंपल की बुक लेनी होगी जिसमें कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के केसेस में यूज़ होने वाले फॉर्मेट्स होंगे, क्योंकि हर प्रकार के केसेस में ड्राफ्टिंग का फॉर्मेट अलग-अलग होता है। इसलिए आपको डेली एक ऐसे फॉर्मेट को अपनी डायरी में नोट करना होगा जिसकी ज़रूरत सबसे अधिक पड़ती हो, और उसे दिन में दो बार आपको रिपीट भी करना होगा। इससे जो अतिरिक्त है सीआरपीसी अर्थात दंड प्रक्रिया संहिता के शेड्यूल टू में दिए गए जो 56 फॉर्म्स हैं आपके, जैसे कि सम्मन, वारंट, कुर्की आदि के जो फॉर्मेट्स हैं उनको भी लिख करके आपको समझना होगा। तीसरा और अति महत्वपूर्ण, आपको डेली इंग्लिश व हिंदी न्यूज़पेपर में आने वाले संपादकीय पृष्ठ को डेली पढ़ना होगा और उसको समझना भी होगा। यह आपकी Legal Drafting Skills को बढ़ाने में बहुत ही हेल्पफुल होगा, जिससे कि आप बहुत तेज़ी से ड्राफ्टिंग स्किल में आगे बढ़ेंगे। चौथा और लास्ट वर्क, आपको कोर्ट में प्रैक्टिस करते समय सीनियर्स द्वारा ड्राफ्ट की गई एप्लीकेशंस को डेली पढ़ना होगा और समय मिलने पर आपको अपनी डायरी में उसे नोट भी करना होगा, जिससे कि आप सीनियर्स द्वारा Legal Drafting में यूज की गई भाषा और बढ़ा चढ़ा करके जो लिखने का मेथड है उसे आप सीख पाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।